तो गाइज हम किस पे चलेंगे, अपने एसिंक्रोनस टास्क पे चलेंगे एंड सिंपल हमारा इस पे आ जाते हैं। क्या करना है गाइज अब हमें, पहले तो मुझे एक वेरिएबल करना है जो क्या कर रख सके, कैश कर सके, स्टोर कर सके जो हमारे जेसन का डेटा आया है, राइट, रॉ जेसन जो आया था हमारा। गाइस किसमें स्टोर करवाऊंगा मैं, एक स्ट्रिंग टाइप के डेटा टाइप में सेव करवा लेता हूँ। तो यहाँ पे क्या, क्या नाम रख देंगे इसका, एम गिटहब जेसन। तो ये क्या ले लिया मैंने, एक वेरिएबल ले लिया गाइस। अब क्या कर लेते हैं, ऑन स्टार्ट लोडिंग पे इसे कर लेते हैं गाइस। तो गाइस बेसिकली हम यहाँ पे कर क्या रहे हैं, ऑन, ऑन स्टार्ट लोडिंग पे इसलिए कर रहे हैं क्योंकि मैंने गिटहब जेसन तो कर दिया है। अब गाइस यहाँ पे अगर आप देखो तो ये जो हमारा लोड फोर्स कर रहा है, राइट, तो बेसिकली यहाँ पे लोड कब फोर्स कर रहा है कि जो हमारा लोडिंग इंडिकेटर है वो विजिबल हो और उसके बाद क्या हो जाए, लोड हमारा फोर्स हो जाए। ये अगर मैं यहाँ पे कंडीशन लगा दूं गाइस, यहाँ पे अगर मैं चेक करवा लूँ, कैश करवा लूँ कि क्या जो हमारा हमने ये एम गिटहब जेसन जो बनाया है ये एम्प्टी है या इसमें वैल्यू है, तो हम क्या कर सकते हैं, इसमें कुछ ये कर सकते हैं। अगर गाइस आप सोचो मैंने अगर ऐप मिनिमाइज कर दिया, राइट, अब गाइस हमेशा जितनी बार आप ओपन करोगे, हम कैश यहाँ पे क्यों कर रहे हैं कि उतनी बार वो क्या करेगा, लोड करेगा और फिर डेटा दिखाएगा। अब अगर मैं यहाँ पे क्या कर लूँ कि अगर मेरी स्टेट चेंज होगी, मतलब अगर ऐप मिनिमाइज हुआ, राइट, तो जो हमारा ये एम गिटहब जेसन होगा जिसमें क्या स्टोर होगा, जो हमारा, अ, रॉ जेसन का डेटा स्टोर होगा गाइस। अगर इसमें डेटा स्टोर ना हो तो क्या हो, हमारा ये लोडिंग इंडिकेटर चल जाएगा, नल नहीं होगा अगर, और फोर्स लोड हो जाएगा। और अगर हमारा गिटहब जेसन में गाइस डेटा ऑलरेडी है, मतलब नल नहीं है, तो बेसिकली ये चलेगा नहीं और सिंपल हमारा क्या शो हो जाएगा, गिटहब जेसन डेटा शो हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या लगा देते हैं, वही कंडीशन लगा देते हैं। मैं यहाँ पे किसको चेक करवा लेता हूँ, एम गिटहब जेसन को चेक करवा लेता हूँ किसके इक्वल, कि ये नल तो नहीं है। और यहाँ पे क्या दे दिया मैंने, एक तो क्या दे दी कि जहाँ पे मुझे जेसन का डेटा दिख जाएगा, और वरना एल्स, एल्स में गाइस हमारा क्या डेटा फोर्स लोड हो जाएगा। ओके, तो ये दो चीजें आ गई। अब गाइस इसके लिए क्या कर लेते हैं, एक मेथड लिख लेते हैं। तो यहाँ पे गाइस कमेंट ऐड कर देता हूँ मैं। बेसिकली यहाँ पे कर क्या रहे हैं कि बेसिकली हम यहाँ पे क्या चेक करें, अगर हमारा गिटहब जेसन में डेटा है नहीं, सॉरी अगर नल नहीं है तो बेसिकली क्या रन हो, और अगर ना हो, अगर हमारा गिटहब जेसन नल हो तो ये रन हो जाए। तो यहाँ पे हमारा क्या शो कर दे, डिलीवर रिजल्ट, और डिलीवर रिजल्ट में क्या यूज कर लें गाइस हम अपना गिटहब जेसन। अब गाइस जो हमारा डिलीवर रिजल्ट वाला मेथड है, अगर आप यहाँ पे देखोगे ऑलरेडी क्या है, लोडर का क्या होता है, एक कॉलबैक मेथड होता है गाइस, ऑलरेडी प्री डिफाइंड होता है। तो ये बेसिकली क्या कहता है, करता है ऑन लोड कंप्लीट पे वर्क करता है और बेसिकली लेता क्या है, डेटा। ये प्री डिफाइंड होता है, इसको सिंपल हम क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। एंड यहाँ पे गाइस मेरा लॉजिक गलत हो गया, सॉरी, मुझे यहाँ पे मेरी इफ कंडीशन वर्क नहीं करेगी अगर मैं सिंपल इसे नल के इक्वल चेक करूंगा, इसे अब चलेगा ये। ओके, यहाँ पे क्या मेरा लॉजिक थोड़ा गलत हो गया था, तो अब सही है गाइस कि अगर हमारा गिटहब क्या है, नल के इक्वल है तो कौन सा चलेगा हमारा, फोर्स लोड चलेगा। और अगर नल नहीं है, राइट, तो कौन सा चलेगा हमारा, फिर डिलीवर रिजल्ट। ओके, ये सिंपल ऐसे क्या कर देगा, लोड कर देगा। अब गाइस ये जो हमारा डिलीवर रिजल्ट वाला कॉल बैक मेथड है, राइट, ये ऑलरेडी मैंने जैसे आपको यहाँ पे दिखाया, ये लोडर में ऑलरेडी प्री डिफाइंड है। तो इसे ऐसा करते हैं क्योंकि गाइस इसकी फंक्शनैलिटी क्या फ्रेमवर्क के हिसाब से लिखी हुई है, किसकी, लोडर की, राइट। अब गाइस मुझे क्या करना है, इसे अपने हिसाब से लिखना है कि कैसे हम अपने उसमें यूज कर सकें इसे। तो इसको क्या कर लेते हैं, ओवरराइट कर लेते हैं। सिंपली गाइस कोई भी अगर हमें मेथड होता है कॉल बैक मेथड, जैसे हमें क्या करना पड़ता, सुपर क्लास का कोई यूज करना होता है, सिंपल क्या कर लेते हैं, उसे ओवरराइट कर लेते हैं। तो यहाँ पे भी क्या कर लेंगे, ओवरराइट कर लेंगे, क्योंकि हमारा यहाँ पे क्या लॉजिक इंप्लीमेंट करना है मुझे कि मुझे क्या दिखे, जो पहले का यूआरएल था वो सेव हुआ हुआ दिखे यहाँ पे, मतलब कैश हो जाए। तो मुझे ये कॉन्सेप्ट अप्लाई करना है। तो ये बेसिकली गाइस करेंगे कहाँ, हमारा जो लोड इन बैकग्राउंड वाला मेथड है, राइट। आप इस चीज का ध्यान रखना गाइस, इसके कर्ली ब्रेसेस यहाँ खत्म हो रहे हैं और इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे ओवरराइट कर लेंगे। एंड ओवरराइट किसको करेंगे, हमारे इस वाले मेथड को, कौन से, डिलीवर रिजल्ट वाले मेथड को। तो यहाँ पे मैं सिंपल यूज करूंगा पब्लिक वॉइड डिलीवर रिजल्ट और इसमें क्या पास कर देंगे गाइस, स्ट्रिंग पैरामीटर ले लेंगे। एंड बेसिकली गाइस अब यहाँ पे हमें क्या पास करना है, अगर आप यहाँ पे देखो तो एम गिटहब जेसन पास करना है। तो सिंपल मैं यहाँ पे क्या पास कर दूंगा, एम गिटहब जेसन, या फिर सिंपल यहाँ पे गिटहब स्मॉल में ही ले लेते हैं ऐसे गिटहब जेसन। ओके, यहाँ पे पैरामीटर दे दिया मैंने। अब गाइस क्या पहले क्या करेंगे, इसे इनिशियलाइज कर देंगे। तो जो हमारा एम गिटहब जेसन है उसे इनिशियलाइज कर देंगे किससे, गिटहब जेसन से। और फिर क्या करेंगे, सुपर इसके बाद कॉल करेंगे। Okay, super dot deliver result, और क्या पास कर देंगे इसमें, गिटहब। सो गाइज यहाँ पे क्या हो गया, हमारा कॉन्सेप्ट पूरा हो गया है। एंड अब क्या हो गया, हमारा जो गिटहब जेसन था गाइज वो क्या हो गया, बेसिकली कैश हो गई है फाइल्स उसकी, जो कौन सी थी, रॉ जेसन था। तो गाइज यहाँ पे हमारा पूरा कॉन्सेप्ट पूरा हो गया है। सुपर क्यों यूज करते हैं ये आप लोगों को होपफुली अभी तक समझ में आ गया होगा। एंड यहाँ पे बेसिकली क्या करा है गाइज, मैंने इनिशियलाइज कर दिया है। ओके, तो यहाँ पे इनिशियलाइज कर दिया एंड अब कोई चीज़ नहीं बची है गाइज इसमें करने के लिए। एंड यहाँ पे गाइज I know तीन एरर्स आ रहे हैं हमारे, और तीनों किस पे आ रहे हैं, जो कॉल बैक हैं। एंड बेसिकली गाइज ये कोई वैसी मेजर एरर नहीं है, बेसिकली जो एरर है वो एंड्रॉयड एक्स की और कंटेंट ऐप वाली है कि मैंने यहाँ पे कहीं ना कहीं किसी एक पे एंड्रॉयड एक्स की जगह कंटेंट ऐप, या तो मैंने स्टार्टिंग में ही लोडर मैनेजर में आई थिंक मैंने ध्यान नहीं दिया सिलेक्ट करते वक्त, और सिर्फ मैंने अभी तक इसलिए नहीं करा है क्योंकि गाइस इस कोड को दोबारा डिलीट करके दोबारा लिखना थोड़ा ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है एंड मुझे लग रहा है थोड़ी सी इसमें गलती होने के चांसेस ज़्यादा हैं अगर मैं दोबारा करूँगा, तो इसलिए मैंने अभी नहीं करा था। मैंने कहा पहले ये कंप्लीट कर दूँ उसके बाद करेंगे, क्योंकि इसके बाद नेक्स्ट एक्सरसाइज भी इस पर इम्प्लीमेंट करनी है हमें। तो फिलहाल के लिए गाइस जो हमारी कैश फाइल्स थी वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी हैं। यहाँ तक का जो कोर्स था वो क्या हो गया, कंप्लीट हो गया है। जो हमारा कौन सा था रिसाइकल, रिसाइकलर, जो हमारी लाइफ साइकिल इवेंट था वो तो यहाँ पे जो कोडिंग टास्क था हमारा वो यहाँ का पूरा हो गया है। अब क्या करते हैं गाइस, इसका लास्ट पार्ट कर लेते हैं। वो क्या है, क्योंकि गाइस अभी तक हम कैसे चले हैं, हम एक कंपोनेंट सीख रहे हैं और उसे इंप्लीमेंट कर रहे हैं किसमें, अपने सनशाइन में। तो गाइस अब हमने कौन सा अपना सीख लिया है यहाँ पे recycler view, sorry recycler view कह रहा हूँ, अपना लाइफ साइकिल इवेंट सीख लिया है कि कैसे हमारी लाइफ साइकिल इवेंट की लाइफ चलती है एंड कैसे वर्क करता है। तो अब क्या करेंगे, यही चीज़ गाइस हम इम्प्लीमेंट करेंगे अपने सनशाइन वाले ऐप में और देखते हैं लोडर्स बेसिकली क्या करना है, एसिंक टास्क लोडर्स इंप्लीमेंट करना है और देखेंगे गाइस कैसे अब हम अपने, क्योंकि गाइस एक एक करके हम जो हमारे कंपोनेंट्स हैं हम किसमें अब डाल रहे हैं, सनशाइन वाले ऐप में डाल रहे हैं। तो अब गाइस किस पे चलते हैं, अपने सनशाइन वाले ऐप पे चलते हैं। तो यहाँ पे सिंपल आप क्या कर सकते हो, फाइल में जाके इसे क्लोज कर सकते हो और क्या करेंगे, अपना सनशाइन वाला ऐप ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे सिंपली गाइस इस प्रोजेक्ट को करते हैं क्लोज। तो गाइस ये हो गया है हमारा क्लोज। अब किस पे कर लेंगे हम, अपने सनशाइन ऐप खोलेंगे एंड इस पे अब क्या कर लेते हैं गाइस, इंप्लीमेंट कर लेते हैं जितना अभी तक हमने लाइफ साइकिल इवेंट्स के बारे में सीखा है। सो गाइस यहाँ पे हम शुरू कर लेंगे कौन सा, अपना सनशाइन ऐप एंड इसमें क्या कर लेते हैं, अब जो हमारे लोडर का एक कॉन्सेप्ट है किसका, तो गाइस इसमें क्या देखेंगे हम, लोडर का कॉन्सेप्ट देख लेंगे एंड कैसे इम्प्लीमेंट होता है। एंड इसको भी इसमें क्या है गाइस, हमारा एसिंक टास्क ऑलरेडी है राइट, हमें क्या करना है, उसका कोड रिमूव करना है और अपना इम्प्लीमेंट करना है लोडर कॉल बैक्स। एंड इस बार गाइस क्योंकि मेरा लास्ट टाइम कौन से उसमें प्रॉब्लम आ गई थी एंड्रॉयड एक्स और उसमें मैंने सही से ध्यान नहीं दिया था। तो गाइस आप लोगों को भी स्टार्टिंग से ध्यान देना है कि कौन सा एंड्रॉयड एक्स कहाँ पे आप कौन सी फाइल इंपोर्ट कर रहे हो, ओके। एंड्रॉयड क्योंकि अगर मिसमैच हो गया दोनों का, फिर क्या आएगी एरर एंड पूरा कोड रिमूव करके दोबारा से ऐड करना पड़ेगा, तो वो क्या है प्रॉब्लमेटिक वाली बात है थोड़ी सी। तो गाइस इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है, थोड़ी सी प्रॉब्लम से गाइस बहुत प्रॉब्लमेटिक वाली बात हो जाती है कोड में। तो यहाँ पे क्या खुल गई हमारी डिटेल एक्टिविटी खुली हुई है, तो डिटेल एक्टिविटी की अभी मुझे ज़रूरत नहीं है, मुझे किसकी ज़रूरत है, मेन एक्टिविटी की। तो डिटेल एक्टिविटी तो क्या कर देता हूँ मैं, यहाँ से बंद कर देता हूँ फिलहाल। और यहाँ पे हमारी मेन एक्टिविटी खुल चुकी है गाइज। तो यहाँ पे देख लेते हैं हमें क्या क्या करना है, ओके। तो हमारा यहाँ पे आखिरी वो क्या वो इम्प्लीमेंट हुआ हुआ है ऑलरेडी हमारी मेन क्लास में। यहाँ पे हमारा इम्प्लीमेंट हो हुआ हुआ है already guys on click listener, on click handler sorry. तो यहाँ पे गाइज अडेप्टर हो चुका है। तो यहाँ पे सिंपल हम क्या कर देते हैं, लोडर के कॉल बैक भी इम्प्लीमेंट कर देते हैं। तो यहाँ पे सिंपल मैं कॉमा लगा के, या फिर आप इसे क्या कर सकते हो नेक्स्ट लाइन से भी कर सकते हो सिंपल, ताकि थोड़ा बेटर लगे। एंड सिंपल मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, यहाँ पे कर देता हूँ सॉरी लोडर कॉल बैक्स, ओके। तो यहाँ पे आ जाएगा लोडर कॉल बैक्स। तो गाइज यहाँ पे हमें क्या इंप्लीमेंट करना है, लोडर कॉल बैक्स। अब गाइज इस चीज़ का आप ध्यान रखना है, यहाँ पे अगर आपका एंड्रॉइड एक्स में आ रहा है तो एंड्रॉइड एक्स सेलेक्ट करना है आपको, वरना आपको कौन सा ऐप वाला सेलेक्ट करना है, ओके। तो लास्ट टाइम मैंने आई थिंक ये ऐप वाला सेलेक्ट कर दिया था अपने कौन से लाइफ साइकिल वाले उसमें, तो इसलिए यहाँ पे क्या आ रही थी प्रॉब्लम आ रही थी। तो हमें क्या करना है, लोडर कॉल बैक सेलेक्ट करना है। एंड सिंपल मैंने इसे यहाँ पे क्या दे दिया, एंड यहाँ पे दे दिया एक स्ट्रिंग टाइप का। एंड ये हमारा क्या ले रहा है गाइस, क्योंकि एरे टाइप में ले रहा है, तो यहाँ पे मैंने इसे एरे टाइप में दे दिया है। और यहाँ पे गाइस मैंने इसे एरे टाइप में क्यों दिया है, क्योंकि सिंपल जो हम यहाँ पे फेच वेदर डेटा कर रहे हैं, इस किस टाइप में कर रहे हैं, अपना डेटा एरे टाइप में कर रहे थे, राइट। क्योंकि हमारे बहुत सारे डेटा हैं, बहुत सारे वेदर की डिटेल्स हैं, स्ट्रिंग, क्योंकि एक सिंपल स्ट्रिंग नहीं है, ओके।
अरे ऑफ स्ट्रिंग है, तो इसलिए हमने वो करा है। अब यहाँ पे क्या आ रही है, हमारी एरर आ रही है और सिंपल क्या है, इंप्लीमेंट करने के लिए मेथड। तो यहाँ पे सिंपल हम क्या करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे मेथड। और यहाँ पे आप देख सकते हो गाइस हमारे पास सारे मेथड आ गए हैं। मैंने सिंपल इसे क्या कर दिया, इंप्लीमेंट कर दिया है।